हेलो बच्चों, बच्चों आपने ऐसा नज़ारा देखा होगा, क्या दिख रहा है आपको इसके अंदर? देखो, पहले जो मेटल था वो कितना शाइनी दिख रहा था, जो मेटल से बनी हुई चेन है वो पहले शाइनी दिख रही थी, लेकिन बाद में उसका कलर डल हो गया, उसका कलर, उसका शाइनीनेस कम होके वो टर्न हो गया इन इनटू रेडिश कलर। तो क्या है सब कुछ बच्चों? इसी को ही बोलते हैं रस्ट, और इसी प्रोसेस को बोलते हैं corrosion. तो क्या होता है रस्ट? जब कोई मेटल सरफेस लॉन्ग पीरियड के लिए एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आ जाता है तो उसका ऑक्सीडेशन हो जाता है और उसके ऊपर ऐसी रेडिश कलर की लेयर फॉर्म हो जाती है, और उसी रेडिश कलर के लेयर को ही बोलते हैं रस्ट। क्या बोलते हैं बच्चों उसको? रस्ट। समझे? तो you can write down the definition of rust. Whenever certain metal is in contact with external atmosphere for a long period, a reddish colored layer is formed on its surface, and that's, uh, that reddish colored, uh, layer is called rust. बच्चों रस्ट का केमिकल फार्मूला क्या होता है? Exam point of view very important. देखो क्या होता है, रस्ट का केमिकल फार्मूला होता है F E two O three dot X H two O. This is X, X H two O. This is a chemical formula for rust. क्या बोलोगे इसको? This is a ferrous oxide and H two O means it is hydrated, उसके अंदर पानी है, ठीक है। और एक्स क्या रिप्रेजेंट करता है? X represent, represents number of molecules of H two O. कितने मॉलिक्यूल्स है? अभी एक्स वेरी हो सकता है, कहीं पे एक आएगा, कहीं पे दो आएगा, कहीं पे तीन, कहीं पे चार, ऐसे अलग अलग नंबर यहाँ पे आएँगे, ठीक है। डिपेंडिंग अपॉन वहाँ पे, वहाँ की जो एयर है उसके अंदर कितना मॉइस्चर है, ठीक है, कितनी वाटर की अवेलेबिलिटी है, उस पर डिपेंड करेगा कि एक्स की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। So this is a formula for rust, ध्यान में रखना है बच्चों, very important. F E two O three dot X H two O, समझे? ओके। हाँ, अभी हम देखते हैं कि रस्ट की जो corrosion की प्रोसेस होती है वो कैसे होती है। तो उसके लिए हम यहाँ पे एक फिगर निकालेंगे। तो बच्चों with the help of this diagram हम समझ लेंगे कि रस्ट की प्रोसेस कैसे होती है, corrosion कैसा होता है। देखो फॉर एग्जाम्पल एक कोई हमारा मेटल है, ये मेटल है, कोई ऑब्जेक्ट है मेटल से बनी हुई, ठीक है। उसके ऊपर सपोज ये वाटर ड्रॉपलेट्स हमने कंसिडर किया, this is a water droplet, मतलब अभी ये मेटल इस वाटर के कांटेक्ट में, साथ साथ सराउंडिंग के एयर के भी कांटेक्ट में। ध्यान में रखना है कि रस्ट के लिए हम, रस्टिंग होने के लिए, corrosion होने के लिए आ, दो नेसेसरी कंडीशन है, दो रिक्वायरमेंट है, एक होता है वाटर एंड दूसरा एयर। corrosion के लिए हमें चाहिए होता है एयर एंड वाटर, ध्यान में रखना है, ठीक है। क्या क्या चाहिए? एयर, एयर में से हमको चाहिए ऑक्सीजन और साथ साथ हमको चाहिए वाटर।
These are the two necessary things for corrosion, इनके बिना corrosion नहीं हो सकता, ठीक है। हाँ, तो अभी देखो यहाँ पे दोनों भी मिल गया, यहाँ पे सराउंडिंग की एयर में ऑक्सीजन भी है, हमको यहाँ पे वाटर, वाटर भी मिल गया। तो अभी इस मेटल का क्या हो जाएगा, उसका corrosion होगा। कैसे देखो क्या होता है बच्चों, corrosion के अंदर ये जो मेटल है, ये जो अभी यहाँ पे मैंने एज्यूम किया suppose this is a ferrous, ferrous का मेटल है, तो इस फेरस का जब ये वाटर, वाटर के कांटेक्ट में आ जाता है तो इसके अंदर number of anodes and cathodes form हो जाते हैं, ठीक है। इस फेरस के ऊपर number of anodes and cathodes form हो जाते हैं। अभी मैंने यहाँ पे लिया सपोज एनोड और यहाँ पे ले लिया कैथोड। और बच्चों एनोड पे क्या होता है, एनोड पे होता है उस फेरस का ऑक्सीडेशन। अभी मैंने लास्ट वीडियो में बताया, बताया था ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन। अगर आपको पता नहीं है ऑक्सीडेशन रिडक्शन, आप वो वीडियो देख सकते हो, इसके पहले वाला वीडियो, ठीक है। देखो बच्चों अभी क्या होता है, एनोड पे इस फेरस का ऑक्सीडेशन हो जाता है और ऑक्सीडेशन होने के बाद वो क्या करता है, दो इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है। देखो मतलब पहले फेरस का फॉर्म हो गया एफ ई टू प्लस और साथ साथ उसने दो इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए, दो इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए इसलिए टू प्लस, अगर तीन इलेक्ट्रॉन लूज कर दे तो थ्री प्लस, ठीक है। मतलब इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए, इलेक्ट्रॉन लूज कहाँ होते हैं, इलेक्ट्रॉन लूज होते हैं ऑक्सीडेशन के अंदर, that's why this is oxidation reaction. समझ में आया? इलेक्ट्रॉन लूज किया तो उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे एनोड पे हो जाता है फेरस का ऑक्सीडेशन। ध्यान में रखना, एग्जाम में पूछते हैं कि एनोड पे क्या होता है तो आपको लिखना होता है ऑक्सीडेशन, और रिएक्शन भी ध्यान में रखनी, ठीक है, सिंपल है। अगर हम यहाँ पे टू एफ ई लेते तो क्या हो जाता, two F E, two F E plus two plus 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 क्या हो जाता, two plus two four electron हो जाते हैं ना। हमने दिखाने के लिए सिर्फ यहाँ पे एक ही एफ ई लिया था, यहाँ पे अगर दो एफ ई होते तो फोर इलेक्ट्रॉन हो जाता। अभी क्या होता है बच्चों, ये फोर इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है इन हाइड्रोजन्स को, इन हाइड्रोजन को फोर इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है, जिसके कारण क्या हो जाता है, वो हाइड्रोजन उस फोर इलेक्ट्रॉन को ले लेता है, साथ साथ ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो जाता है तो वहां पे फॉर्म हो जाता है वाटर, वहां पे वाटर फॉर्म हो जाता है। तो देखो बच्चों यहाँ पे हाइड्रोजन ने इलेक्ट्रॉन्स को गेन किया, मतलब ये कौन सी रिएक्शन हो गई, रिडक्शन। तो यहाँ पे इसका हो गया रिडक्शन, समझ में आया? इधर ऑक्सीडेशन हुई, इधर रिडक्शन हो गई, बिकॉज यहाँ पे इलेक्ट्रॉन गेन हुए और हमको मिल गया वाटर, ठीक है, मतलब वहां पे, आ, नया फिर से वाटर फॉर्म हो जाएगा, समझ में आया। और बच्चों अभी, अभी क्या होता है देखो, हमने यहाँ पे बोला Fe का Fe टू प्लस हो गया, दो इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए, ये Fe टू प्लस फर्दर एक इलेक्ट्रॉन लूज किया उसने तो क्या बनेगा उसका, Fe टू प्लस ने एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया, Fe थ्री प्लस है ना, Fe थ्री प्लस, तो एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है और बन जाता है Fe थ्री प्लस। और फाइनल रिएक्शन हमने यहाँ पे लिखा है, देखो इसने और एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया और बन गया Fe थ्री प्लस, ठीक है। अभी हमने टू Fe थ्री प्लस लिया, रिएक्शन को बैलेंस करना है, और साथ साथ यहाँ पे जो वाटर फॉर्म हो गया था, उसके साथ वो एफ ई थ्री प्लस की रिएक्शन होती है और हमको मिलता है रस्ट। क्या मिलता है यहाँ पे? Rust, ferrous oxide, oxide hydrated. Hydrated मतलब उसके अंदर वाटर होता है, वाटर के, वाटर कंटेंट होता है उसके अंदर, इसलिए आप उसको बोलते हैं hydrated. So this is a rust. और साथ साथ हमको मिल गए, अ, सिक्स एच प्लस। अभी क्या होगा, वो फिर से इलेक्ट्रॉन के साथ जाएगा, फिर से प्रोसेस चलती रहेंगी, राइट। सो ये, ये रिएक्शन आपको ध्यान में रखनी, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है exam point of view. This is a chemical reaction for rusting. समझ में आया बच्चों? हम्म, ओके बच्चों, अ, एक बात ऐसी है, हम्म, हमने रस्ट की डेफिनेशन पढ़ी थी, अभी corrosion की डेफिनेशन क्या है फिर? Corrosion is a general phenomena, ठीक है। Corrosion अलग-अलग मेटल्स का हो सकता है, लेकिन रस्ट, अ, रस्ट की जब हम बात करते हैं तो हम बात करते हैं फेरस की। रस्ट फेरस का होता है, ठीक है। Corrosion एक जनरल टर्म है, हर मेटल का corrosion होता है, लेकिन, अ, उस corrosion का जो रिजल्ट होता है उसको हम अलग-अलग नाम देते हैं। तो यहाँ पे जो रिजल्ट था उसका, उसको हमने बोला rust in case of ferrous, ठीक है। सिल्वर के केस में कुछ अलग नाम होगा, कॉपर के केस में कुछ अलग नाम होगा, जिंक के केस में कुछ अलग नाम होगा, लेकिन आपके सिलेबस में टेंथ के स्टैंडर्ड में सिर्फ उन्होंने रस्ट के बारे में बोला है, ठीक है। इसके बाद एक छोटा सा पॉइंट दिया है उन्होंने टेक्स्ट बुक के अंदर, अ, rancidity. देखो rancidity क्या होता है बच्चों, अगर आप अपनी, अ, जो वेजिटेबल ऑयल होता है ना उसको ओपन रखते कुछ दिनों तक, मतलब in, uh, in the contact of air रख देते उसको, किचन के अंदर ऐसे रख दिया उसका, तो कुछ दिन बाद आप देखोगे उसका ऑर्डर भी चेंज हो जाता है, उसका टेस्ट भी चेंज हो जाता है, ठीक है। ऐसा क्यों हो गया? बिकॉज बच्चों वो जो वेजिटेबल ऑयल है उसका ऑक्सीडेशन हो जाता है, और ऑक्सीडेशन होने के कारण उसका टेस्ट और, अ, जो आप बोलोगे ऑर्डर वो चेंज हो जाता है, और इसी प्रोसेस को बोलते हैं rancidity, इसी को बोलते हैं rancidity. समझ में आया? अ, मतलब एकदम फॉल ऑर्डर हो जाता है उसका, मतलब फॉल टेस्ट हो जाती है जो कि हमको बिल्कुल पसंद नहीं आती, ठीक है। हम्म। तो इसको प्रिवेंट कैसे करें, तो उस, अ, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, उस वेजिटेबल ऑयल के अंदर, अ, एंटीऑक्सीडेंट ऐड कर सकते हैं, या फिर जो चिप्स के पॉकेट होते हैं, आपने देखा है ना, जब आप लाते हो वो बड़ा बड़ा दिखता है, जिसको कट करने के बाद सब पूरा उसका अंदर का एयर निकल जाता है। तो जो एयर रहती है ना बच्चों, उस वो होता है particularly nitrogen gas, because it act as an antioxidant. तो चिप्स को, चिप्स के पॉकेट हो गए, कुरकुरे वगैरह जो रहते हैं ना, लेज, उसके अंदर डालते हैं nitrogen गैस, सो दैट उसका ऑक्सीडेशन ना हो और उसकी टेस्ट खराब ना हो, ठीक है, उसकी rancidity ना हो, इसलिए वहाँ पे यूज़ करते हैं हम nitrogen गैस, ठीक है। So that was a very small point rancidity. बस डेफिनेशन लिखना और एक सब कुछ एक्सप्लेनेशन करना है। मेन पॉइंट है ऑक्सीडेशन, उस सब्सटेंस का ऑक्सीडेशन हो जाता है, उसके कारण उसकी टेस्ट ऑर्डर चेंज हो जाता है, ठीक है। हम्म, और प्रिवेंशन nitrogen गैस, समझ में आया? ओके। सो, uh, इस लेक्चर में हमने पढ़ा रस्टिंग एंड, uh, rancidity के बारे में। नेक्स्ट लेक्चर में और कुछ नया पढ़ेंगे, तब तक के लिए रुकते, रुकते हैं, बाय।